आज हम तीन ऐसे HTML tags पढ़ने जा रहे हैं जो बाकी सब HTML tags के बाप हैं। हम बात कर रहे हैं HTML head और body टैग्स की। पर आगे बढ़ने से पहले एक आसान सा सवाल, अगर वेबसाइट पे ऐसी एक हेडिंग दिखानी हो तो क्या करोगे?
सर, कोड में एक एच वन टैग लिख देंगे और उस पे css लगा देंगे कलर कोलन रेड।
असल में ये आंसर पूरी तरह सही नहीं है। एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो अब तक हमने आपको नहीं पढ़ाया। उसकी वजह से हम कोड में एक बड़ी गलती करते आ रहे हैं। HTML कोड लिखना शुरू करने से पहले हमें ब्राउज़र को बताना पड़ता है कि हम HTML लैंग्वेज का कौन सा वर्जन यूज़ करने जा रहे हैं। HTML का लेटेस्ट वर्जन है HTML5। इस कोर्स में हम HTML का वर्जन 5 ही पढ़ रहे हैं और हमेशा वो ही यूज़ करेंगे। HTML5 use करने के लिए हमें कोड के शुरू में लिखना होगा डॉक टाइप HTML। मान लो हम HTML का कोई पुराना वर्जन यूज़ कर रहे होते, जैसे कि HTML 4.01, उसके लिए हमें ये लिखना होता, पर हमें तो HTML5 use करना है, इसलिए इस लंबी चौड़ी कहानी पे ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है। हमें तो HTML कोड के शुरू में हमेशा बस डॉक टाइप HTML ही लिखना है। ध्यान दें कि डॉक टाइप लिखते समय शुरू में एक एक्सक्लेमेटरी मार्क भी लिखना होता है। अब तक के कोड में पहली गलती तो हम यही करते आ रहे थे कि डॉक टाइप नहीं लिखते थे, पर उसके अलावा हम एक गलती और करते आ रहे हैं। हमेशा कोई भी और टैग लिखने से पहले HTML टैग लिखना पड़ता है और फिर उसके अंदर लिखने होते हैं head और body टैग। स्टाइल टैग समेत सारा css कोड हमेशा लिखा जाता है head टैग के अंदर और सारा HTML कोड लिखा जाता है body टैग के अंदर। एक बार फिर से दोहराते हैं, हमेशा HTML का कोड लिखते समय फाइल में सबसे पहले लिखोगे डॉक टाइप HTML, फिर लिखोगे HTML टैग और HTML टैग के अंदर लिखोगे head और body टैग। स्टाइल टैग और उसके अंदर का सारा css कोड लिखा जाता है head टैग के अंदर और जो भी HTML कोड लिखना है वो लिखा जाता है body टैग के अंदर। एक बात और, ज़्यादातर टैग यूज़ करना ना करना आपकी ज़रूरत पे डिपेंड करता है। आपको वेबसाइट पे चार हेडिंग दिखानी है तो चार एच वन टैग लिखो और एक भी हेडिंग नहीं दिखानी तो एच वन टैग बिल्कुल मत लिखो। पर HTML head और body टैग्स ना एक से ज़्यादा बार लिखोगे और ना ही एक से कम बार। ये टैग्स हमेशा एग्जैक्टली एक बार लिखे जाएंगे।
चलो अब दो और HTML tags पढ़ते हैं, टाइटल टैग और meta टैग। मान लो आपने कोई दिल दहला देने वाली न्यूज़ पढ़ी और तुरंत ही न्यूज़ का लिंक व्हाट्सएप पे शेयर किया। आपके दोस्त को पूरी पिक्चर तो लिंक पे क्लिक करके ही समझ आएगी, पर लिंक का थोड़ा सा ट्रेलर तो व्हाट्सएप आपके दोस्त को चैट में ही दिखा देगा। इस तरह के ट्रेलर को अंग्रेज़ी में कहते हैं प्रीव्यू। सवाल है कि व्हाट्सएप को पता कैसे चलता है कि प्रीव्यू में क्या इन्फॉर्मेशन दिखानी है। व्हाट्सएप ये इन्फॉर्मेशन निकालता है शेयर की गई वेबसाइट के HTML कोड में से। वो टाइटल टैग का टेक्स्ट उठाकर यहाँ दिखा देता है और meta टैग का टेक्स्ट यहाँ। ये इमेज भी वो meta टैग से ही उठाता है। व्हाट्सएप की तरह ही बहुत सारी दूसरी ऐप्स भी ये ही करती हैं। हर कोडर चाहता है कि उसकी वेबसाइट का प्रीव्यू अच्छा दिखे, तभी तो लोग लिंक पर क्लिक करेंगे। इसलिए कोड में टाइटल और meta टैग लिखना बहुत इंपॉर्टेंट है। मान लो हम अपनी वेबसाइट का ऐसा प्रीव्यू चाहते हैं। प्रीव्यू दिखाने के लिए सबसे पहले लिखेंगे टाइटल टैग। टाइटल टैग लिखा जाता है head टैग के अंदर। जो टेक्स्ट यहाँ दिखाना है वो हम लिख देंगे टाइटल टैग के कंटेंट में। इस डिस्क्रिप्शन के लिए हमें यूज़ करना होगा meta टैग। meta टैग भी head टैग के अंदर ही लिखा जाता है। meta टैग एक सेल्फ क्लोजिंग टैग है, इसलिए हम बस ओपनिंग टैग लिखेंगे, क्लोजिंग टैग नहीं। meta टैग सिर्फ डिस्क्रिप्शन दिखाने के नहीं बल्कि और भी कई चीज़ों के काम आता है। आप meta टैग को किस काम के लिए इस्तेमाल कर रहे हो वो आपको बताना पड़ता है नेम एट्रीब्यूट की हेल्प से। जो डिस्क्रिप्शन यहाँ दिखाना है वो हम लिखेंगे meta टैग के कंटेंट एट्रीब्यूट में। प्रीव्यू में ये इमेज भी meta टैग की हेल्प से ही ऐड होगी। हम एक meta टैग लिखेंगे और कंटेंट में डाल देंगे इमेज का लिंक।
सर, जैसे नेम इक्वल टू डिस्क्रिप्शन लिखकर बताया था कि ये कंटेंट डिस्क्रिप्शन है, ऐसे ही यहाँ भी बताना पड़ेगा ना कि ये कंटेंट इमेज है।
सही पकड़े, पर इमेज के केस में कंटेंट की टाइप बताने के लिए नेम एट्रीब्यूट नहीं, प्रॉपर्टी एट्रीब्यूट यूज़ करना पड़ता है। अब सवाल उठता है कि प्रॉपर्टी एट्रीब्यूट को वैल्यू क्या दें। सोचकर तो लगता है कि शायद यहाँ इमेज लिखना होगा, पर यहाँ मामला इतना सीधा नहीं है। ट्विटर प्रीव्यू की इमेज उठाता है ऐसे meta टैग से जिसकी प्रॉपर्टी एट्रीब्यूट की वैल्यू हो ट्विटर कॉलन इमेज। पर व्हाट्सएप, फेसबुक और ज़्यादातर दूसरी वेबसाइट्स ढूंढेंगी ऐसा meta टैग जिसके प्रॉपर्टी एट्रीब्यूट में लिखा हो ओपन ग्राफ कॉलन इमेज या शॉर्ट में बोले तो ओजी कॉलन इमेज।
हम तो चाहेंगे कि हमारी वेबसाइट का प्रीव्यू ट्विटर पर भी सही दिखे और बाकी सब वेबसाइट्स पर भी, इसलिए हमें इमेज वाला meta टैग दो बार लिखना पड़ेगा, एक बार ओजी कॉलन इमेज लिखकर और एक बार ट्विटर कॉलन इमेज लिखकर। इस तरह सेम इंफॉर्मेशन meta Tags में एक से ज़्यादा बार लिखना बहुत ही आम बात है। जैसे कि टाइटल हमने यहाँ तो लिखा ही है, पर अलग-अलग सोशल मीडिया वेबसाइट्स को खुश करने के लिए हमें टाइटल कई बार लिखना पड़ता है। ट्विटर यहाँ से टाइटल उठाएगा, फेसबुक और व्हाट्सएप यहाँ से, कुछ वेबसाइट्स यहाँ से, तो कुछ वेबसाइट्स यहाँ से। अगर हमें सब जगह प्रीव्यू में सेम ही टाइटल दिखाना है तब भी meta टैग तो कई बार लिखना पड़ेगा, बस हर बार meta टैग में टेक्स्ट सेम लिख देंगे। टाइटल और meta tag social media apps पर सही प्रीव्यू दिखाने का काम तो करते ही हैं, पर इन टैग्स के और भी कई फ़ायदे हैं। जब भी कोई यूज़र हमारी वेबसाइट खोलेगा तो उसे ब्राउज़र के टैब में ये ही टाइटल दिखेगा। इसके अलावा जब भी कोई यूज़र हमारी वेबसाइट को इंटरनेट पर सर्च करेगा तो सर्च रिजल्ट्स में गूगल यही टाइटल और डिस्क्रिप्शन दिखाएगा। meta Tags का काम है दूसरे सॉफ्टवेयर्स को हमारी वेबसाइट की इंफॉर्मेशन देना। वो सॉफ्टवेयर कोई सोशल मीडिया साइट हो सकती है, कोई सर्च इंजन हो सकता है, कोई ब्राउज़र हो सकता है या कोई और सॉफ्टवेयर भी। एक बात और, टाइटल और meta Tags प्रीव्यू में तो दिखते हैं और ब्राउज़र टैब में भी, पर ये वेबसाइट पे शो नहीं होते। टाइटल, डिस्क्रिप्शन और इमेज के अलावा और भी कई तरह के meta Tags होते हैं, पर वो पढ़ेंगे कोर्स में आगे। फ़िलहाल चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे। अभी तक तुम सारा कोड CodeYogi के ऑनलाइन एडिटर में लिखते आ रहे हो। प्रैक्टिस के लिए ये सबसे आसान सॉल्यूशन है, क्योंकि ये मोबाइल पे भी काम करता है और कोई एक्स्ट्रा ऐप इंस्टॉल करने की ज़रूरत भी नहीं पड़ती। पर अगर आपके पास कंप्यूटर है तो HTML कोड लिखने का एक आसान तरीका और है। कोई भी टेक्स्ट एडिटर ओपन करो, जैसे कि नोटपैड, एक नई फाइल बनाओ, फिर उस फाइल को किसी भी नाम से सेव कर लो। बस नाम के लास्ट में डॉट HTML लगाना ज़रूरी है। अब इस फाइल में कोड लिखना शुरू करो और कंप्लीट होने पर कंट्रोल एस दबाकर सेव कर दो। वेबसाइट का प्रीव्यू देखने के लिए HTML फाइल पर राइट क्लिक करो और ओपन विद गूगल क्रोम कर लो।
अभी तक हम css कोड भी HTML कोड के साथ ही लिखते आए हैं, पर HTML और css कोड को अलग-अलग फाइल में भी लिखा जा सकता है। उसके लिए सबसे पहले हमें बनानी होगी एक css फाइल। जैसे फाइल नेम के लास्ट में डॉट HTML लिखो तो HTML फाइल बन जाती है, ऐसे ही css फाइल बनाने के लिए फाइल नेम के लास्ट में डॉट css लिखना पड़ता है। यानी नई फाइल बनाओ और फाइल को सेव करते समय लास्ट में डॉट css लिख दो। अब HTML फाइल में से सारा css कोड हटाकर css फाइल में लिख दो। हमने पढ़ा था कि स्टाइल टैग HTML और css कोड के बीच की बाउंड्री का काम करता है, पर बाउंड्री की ज़रूरत तो तभी पड़ेगी ना जब HTML और css कोड एक ही फाइल में लिखे हों। पर अब तो css कोड अलग फाइल में लिखा है, यानी अब यहाँ स्टाइल टैग लगाने की ज़रूरत नहीं है। आगे समझ आएगा कि css कोड और HTML कोड को अलग-अलग फाइल में लिखने के कई फ़ायदे हैं, पर फिलहाल तो फ़ायदा छोड़ो, उल्टा एक प्रॉब्लम हो रही है। हमने HTML फाइल को ब्राउज़र में ओपन किया, हेडिंग रेड दिखनी चाहिए थी पर ब्लैक दिख रही है, और सही भी है। जो HTML फाइल हमने ब्राउज़र में ओपन की है उसमें css का कोड तो है ही नहीं, और जब ब्राउज़र को css का कोड मिला ही नहीं तो वो हेडिंग को रेड करेगा क्यों? हमें कोई ऐसा तरीका चाहिए कि जब जब हम HTML फाइल को ब्राउज़र में लोड करें साथ में css फाइल भी लोड हो जाए। इसमें हमारी हेल्प करेगा लिंक टैग। लिंक टैग भी head टैग के अंदर ही लिखा जाता है, और क्योंकि ये एक सेल्फ क्लोजिंग टैग है इसलिए अलग से क्लोजिंग टैग लिखने की ज़रूरत नहीं है। लिंक टैग के rel एट्रीब्यूट में लिखा जाता है फाइल का टाइप। अगर css फाइल लोड करनी है तो यहाँ लिखना होगा स्टाइल शीट। ऐसा इसलिए क्योंकि css को स्टाइल शीट भी कहा जाता है, बल्कि css की तो फुल फॉर्म ही होती है cascading style sheet. rel attribute के अलावा हमें एक एट्रीब्यूट और लगाना पड़ेगा, वो है href एट्रीब्यूट। जो भी फाइल आपको लोड करानी है उसका एड्रेस आपको यहाँ लिखना होगा। अब HTML फाइल ब्राउज़र में ओपन करने पर css फाइल हमेशा साथ में लोड होगी। देखो अब हमारी हेडिंग रेड हो गई है। हम चाहें तो एक से ज़्यादा css फाइल भी लोड कर सकते हैं। जितनी css फाइल लोड करनी है बस उतने लिंक टैग लिखते जाओ।
अब से हम HTML और css का कोड अलग अलग फाइल में ही लिखेंगे। अब तुमको CodeYogi के एडिटर में भी HTML और css के लिए दो अलग अलग फाइल्स देखने को मिलेंगी। एक बात और, वैसे तो डॉक टाइप लिखना और HTML head और body टैग लिखना ज़रूरी होता है, पर CodeYogi एडिटर की HTML file में आपको ये नहीं लिखने हैं। सीधा वो कोड लिखो जो body टैग के अंदर लिखना था।
सर, फिर ब्राउज़र को कैसे पता चलेगा कि हमारा कोड HTML के किस वर्जन में लिखा है और css फ़ाइल कैसे लिंक होगी?
टेंशन ना लो, हमारा एडिटर आपके लिखे कोड में css link, doc type और बाकी ज़रूरी चीज़ें अपने आप जोड़ देता है। लेकिन ये ध्यान रहे कि हमारे कोड एडिटर के अलावा कहीं और कोड लिखोगे तो सब लिखना पड़ेगा, डॉक टाइप भी, HTML head और body टैग भी और css फ़ाइल को लोड करने के लिए लिंक टैग भी। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। कंप्लीट फ्री कोर्स के लिए विज़िट करें www.codeyogi.io।